नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो टीजीटी के PRT subject के रिज़ल्ट है और पंचायत सचिव के रिज़ल्ट को लेकर जो कोर्ट में सुनवाई हुआ कल, उसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों। क्योंकि अगर देखा जाए तो एक तरह से ये कहा जा सकता है कि एक ही नियमावली, सेम नियमावली पे आप कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं, मतलब कुछ सब्जेक्ट के आप कैंडिडेट को नियुक्ति पत्र दे दिए हैं। वहीं पे अगर बात करें पीआरटी वालों को, अभी कुछ दिन पहले हिस्ट्री और सिविक्स वालों को भी नियुक्ति पत्र दिया गया, लेकिन पीआरटी विषय के छात्रों को अभी तक नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया है। और इस मामले को लेकर कोर्ट में सुनवाई हुआ और साथ ही पंचायत सचिव जो कैंडिडेट हैं इन लोगों के भी रिजल्ट को लेकर सुनवाई हुआ था। क्योंकि जो 11 गैर अनुसूचित जिले हैं इस पर रिजल्ट को लेकर कोई पाबंदी नहीं है और इस पर हाईकोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ये साफ तौर पर कहा गया था कि गैर अनुसूचित जिले जो है इसमें रिजल्ट को लेकर कोई दिक्कत नहीं है, आप रिजल्ट प्रकाशित कर सकते हैं। और इसको लेकर एक अवमानना याचिका दायर किया गया था काफ़ी लंबे अरसे के बाद, इसके बाद भी कोर्ट के आदेश को आखिर क्यों नहीं माना जा रहा है, तो इसी मामले को लेकर कल सुनवाई हुआ था। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें जो पीआरटी का सब्जेक्ट था, पीआरटी विषय के छात्रों को अभी तक नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया है। इस मामले को लेकर कोर्ट में बहस भी हुआ और एक तरह से ये भी कहा गया कि सरकार और कोर्ट के जो बीच में ये चक्कर चल रहा है, यानी डेट पर डेट दिए जा रहे हैं, तो इससे कहीं ना कहीं जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, वैसे कैंडिडेट के लिए दोस्तों काफ़ी मतलब मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है, एक तरह से कहा जा सकता है, क्योंकि वो लोग अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं और हर बार यही कहा जा रहा है कि अगले कुछ दिनों में आप लोगों को नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। अगर देखा जाए तो पीएस कैंडिडेट के बारे में बात करें तो पीएस कैंडिडेट का जितने भी छात्र हैं इन लोगों को ये आश्वासन दिया गया कि 29 दिसंबर का अभी तक डेट दिया गया है, उससे पहले क्लियर कर दिया जाएगा। ठीक है, एक तरफ ये कहा जा रहा है, दूसरी तरफ ये भी बात सामने आ रही है कि अब पूरे 24 जिले के रिजल्ट को प्रकाशित कर दिया जाएगा। वहीं पे अगर कोर्ट में जो सुनवाई चल रहा है वो 11 गैर अनुसूचित जिलों में रिजल्ट को प्रकाशित करने की बातें चल रही है। तो कहीं ना कहीं इस बीच जो छात्रों का एक तरह से भरोसा है वो सरकार और कोर्ट पर जो भरोसा है अब भरोसा ही उठते ही जा रहा है। ठीक है, क्योंकि कोर्ट का स्टैंड एक तरह से डेट नेक्स्ट डेट देना है और सरकार का आश्वासन देना है, तो इस बीच न नई वैकेंसी आ पा रही है और ना ही आप पुराने जो वैकेंसी था इसको क्लियर कर पा रहे हैं। तो आखिर इन छात्रों का क्या कसूर और छात्र करे तो करे क्या करे, क्योंकि उन लोगों के पास अब कोई ऐसा ऑप्शन ही नहीं है। क्योंकि पढ़ लिख के अब बंदा जो भी है, जो तैयारी किया है कंपटीशंस का, वो प्राइवेट जॉब में सात आठ हज़ार में जॉब नहीं कर सकते हैं। ठीक है, और उनके पास ऑप्शंस भी नहीं है, विकल्प भी नहीं है।
तो उन लोगों के पास अगर कोई एक विकल्प है तो वो यही विकल्प है कि और थोड़ा इंतज़ार करके एक नौकरी ले लिया जाए। हालांकि उसमें भी सरकार डिले ही कर रहा है। वर्ष 2021 को नियुक्ति वर्ष कहा गया था, लेकिन सच मायने में ये देखा जाए तो पूरा वर्ष अब समाप्ति के अंतिम छोर पे स्थित है, यानी अब कुछ दिनों में अंतिम महीना वर्ष का जो होता है वो शुरू होने वाला है और अब तक कोई वैकेंसी का अता पता नहीं है और ना ही आप रिजल्ट जो था यानी पेंडिंग रिजल्ट को क्लियर नहीं कर सके, ठीक है। और रही बात तो कुछ छः जो एग्ज़ाम हुए थे उसको भी आप रद्द कर चुके हैं, ठीक है। तो जो बचा है आप इन लोगों का भी रिजल्ट प्रकाशित नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे मतलब सरेआम अगर देखा जाए तो कोई भी सरकार हो, मतलब आप लोगों से वादा करते हैं और वादा खिलाफी हो जाते हैं। इन कैंडिडेट्स का आप सोचिए कि पिछले दो साल से इंतज़ार कर रहे हैं और आप अपना 29 दिसंबर को तो अपने दो साल पूरे होने का टेनर का जश्न मनाएंगे, और वैसे कैंडिडेट जो अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं दो साल से, उन लोगों का क्या? उन लोगों के बारे में कौन सोचेगा? उन लोगों का दायित्व तो किसके ऊपर है? आप सरकार में है, दायित्व तो आपका बनता है, ठीक है। तो ऐसे स्थिति में देखिए देखा जाए तो छात्रों का स्थिति एकदम बहुत ही बहुत तकलीफ दे भरा स्थिति हो गया है। और इसमें भी दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें भी अब नेक्स्ट डेट दे दिया गया है, यानी अब वो है आपका 19 जनवरी को, ठीक है। 19 जनवरी को इसका नेक्स्ट डेट दे दिया गया है इस मामले की सुनवाई के लिए। भाई जब आप इन इन लोगों का रिजल्ट प्रकाशित कर नियुक्ति पत्र दे दिए हैं हिस्ट्री सिविक्स वालों को, तो पीआरटी वालों के साथ आखिर दुश्मनी किस बात का? सेम नियमावली सेम एग्जाम में बाकी लोगों को आप नियुक्ति पत्र दे रहे हैं तो पीआरटी वालों के साथ ऐसा क्यों? पीआरटी वालों को भी दे देना चाहिए। और साथ ही पीएस कैंडिडेट को अब इसका जो मामला है दोस्तों पीएस वाला का, इसको क्या कर दिया गया, इसको अलग कर दिया, यानी पीआरटी जो मामला था इससे अब इन लोगों को अलग करके इसका सुनवाई करने की बात कही गई है। और पीएस कैंडिडेट का अलग से अपडेट भी निर्धारित किया जाएगा और इसके बाद इस मामले का अलग से सुनवाई किया जाएगा। जबकि ऐसा मतलब ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में रिजल्ट को प्रकाशित करने की बात कही गई थी, लेकिन सरकार आश्वासन दे दे के खाली डेट बढ़ा रहा है और कोर्ट का मतलब एक ही है कि कोर्ट जाओ तो आप अगला तारीख लेके आओ, और कुछ तो लेके आ नहीं सकते हैं, बस अगला तारीख लेके आइए और अगले तारीख तक इंतज़ार करिए कि शायद कुछ अच्छा हो जाए, फिर एक अगला तारीख ले लीजिए, यही चल रहा है। तो स्टूडेंट का एक तरह से भरोसा ही सरकार और कोर्ट पर अब उठता जा रहा है। हम लोगों को खुद बताने में बहुत तकलीफ़ होता है दोस्तों कि एक मतलब कैंडिडेट जो छात्र हैं अपने कंपटीशन एग्ज़ाम के तैयारी के लिए शहर अपने घर से दूर जाकर किसी शहर में रह के एक छोटा सा कमरा में रहते हुए अपना तैयारी करते हैं कि वो जल्द से जल्द एक उनको सरकारी नौकरी मिल जाए, ठीक है। और इसके लिए वो अपने तरफ से पूरी एफर्ट के साथ मेहनत करते हैं, किताब खरीदते हैं, पढ़ते हैं हर किताब को अच्छे तरह से, ज़रूरत होता है तो कोचिंग क्लासेस भी ज्वाइन करता है। और इसके बावजूद एक रिज़ल्ट आप क्वालिफाई करने के बाद आप रिज़ल्ट प्रकाशित करने में इतना डिले कर दे रहे हैं दो साल। लेकिन चुनाव की बात करें दोस्तों तो चुनाव में देखे होंगे कि चुनाव का बहुत जल्द इलेक्शंस भी करवाया जाता है और इसका रिजल्ट बहुत जल्द एकदम तय तिथि पर प्रकाशित कर दिया जाता है।
मतलब समझ सकते हैं कि अपना जब बारी आए तो अपना रिजल्ट जल्द से जल्द दिया जाए, और बाकी जो कैंडिडेट मेहनत कर रहे हैं, दो साल से मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद आप एग्ज़ाम देते हैं, फिर पास करते हैं और उसके बाद अपना नियुक्ति पत्र का इंतज़ार करें। और वहीं पे उन लोगों का क्या है कि पूरा पाँच साल जो होता है उस पाँच साल में पूरा आराम फरमाएंगे और अंतिम दौर में महीना पंद्रह बीस दिन का दौर में पूरा घूमेंगे हर जगह, लोगों से वोट दीजिए हमको, ऐसे करके वोट लेते हैं और सत्ता में आते ही अपने सारे वादों को भूल जाते हैं। तो ये है स्थिति, चाहे वो किसी भी पार्टी की बात करें, मतलब ये स्थिति बना दिया है। मतलब कैंडिडेट्स के बारे में किसी को कोई ख्याल नहीं है, क्या करना है क्या नहीं करना है, भाड़ में जाए, बस हम लोग आश्वासन देंगे और वोट आने के समय हाथ जोड़ के विनती करेंगे कि आप हमको वोट दीजिए, हम आते ही आप लोग के बारे में सोचेंगे, आप लोगों का जो चीज़ पेंडिंग्स में है इसको हम क्लियर करा देंगे, ये करा देंगे, वो करा देंगे, बस यही चल रहा है। तो इन आ, सरकार को अब एक तरह से मैं यही कहूँगा सभी कैंडिडेट को कि जागरूक बनिए, ठीक है। यहाँ पे ऐसे वादों के साथ जो वादा किया जाता है, इन वादों को पूरा नहीं किया जाता है, इसलिए वोट देने से पहले ज़रूर एक बार सोचें दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।